हेलो एवरीवन मेरा नाम है डॉक्टर सोनी प्रियंका मैं एक डॉक्टर हूँ और साथ ही साथ मैं एक हेल्थ एंड वेलनेस कोच हूँ मैं अपनी वीडियो के माध्यन से आपको healthy lifestyle lead करने में आपके help करती हूँ और मैं आपको disease prevention के बारे में भी बताती हूँ आज की वीडियो में हम लोग negative या zero calorie food के बारे में बात करने वाले हैं यह negative calorie food क्या होते हैं क्या यह possible है कि किसी food में negative calorie हो आये समझते हैं जब भी हम कोई food लेते हैं उस food से हमें energy मिलती है हमें calorie मिलती है और इसी energy को हमारी body body function में और हमारे survival के लिए यूज करती है और जब भी हम कोई food लेते हैं तो body इसे digest करने के लिए कुछ energy खर्ट करती है हमारे digestion में, हमारे food के absorption में, food के processing में और finally food के elimination में हमारी body को कुछ न कुछ energy यूज करनी परती है और अगर हम ऐसे food खाएं जिसमें जितनी calorie present है उससे कहीं ज़्यादा calorie हमारे body को उसे digest करने में यूज करनी परती है तो ऐसे food को हम लोग zero calorie या negative calorie food कहते हैं ऐसे food calorie में बहुत लोग होते हैं और nutrition में बहुत high होते हैं इन में fiber content और water content भी बहुत अच्छा होता है और इसलिए यह आपको बहुत लंबे समय तक फिल रखते हैं और यही कारण है कि आपके dietician आपके doctor आपके health coach आपको weight loss के दोरान इस food को प्रचूर मात्रा में अपनी diet म इंक्लूट करने के लिए बोलते हैं और इसके अलावा इसके other health benefits भी है तो आज की वीडियो में मैं आपको 3 superfood के बारे मताऊंगी जो negative या zero calorie food है यानि उन में बहुत कम calories है चलिए start करते हैं हमारा पहला superfood है carrot यानि गाजर गाजर में per 100 gram only 41 calories होती है और यह vitamin A में रिच होता है यानि यह आपके eyesight के लिए बहुत अच्छा होता है हमारा second superfood है water melon, water melon में per 100 gram only 30 calories ही होती है और यह water content में high होता है यह गर्मियों के दिन में आपको हैडरेट रहता है हमारा third superfood है broccoli, broccoli में per 100 gram only 34 calories होती है और यह vitamin C में रिच होता है और other nutrients भी इसमें present होते हैं लेकिन इसमें आपको ध्यान देने की बात यह है कि जब आपको hypothyroidism होता है तब यह food आपको नहीं लेना चाहिए हमारा fourth superfood है cabbage यानि के पत्ता को भी इसमें per 100 gram only 25 calories ही होते हैं और यह भी vitamin C में और other vitamin में रिच होता है और इसे भी आपको hypothyroidism में नहीं लेना चाहिए हमारा पांचवा superfood है ब्रींजर याने की बैगन बैगन में per 100 gram only 25 calories ही होती है और यह भी fiber मेरिच होता है हमारा अगला superfood है छठा green leafy vegetables इसमें per 100 gram only 20 calories आपको मिलती है और इसके बहुत सारे variety है आप इसके लिए पालक मेथी बथुआ वोभी के पत्ते मू यह सब यूज कर सकते हैं और आपको calorie की चिंता नहीं करनी है इसके अलावा इसके बहुत सारे other health benefits भी है यह antioxidant में हाई होता है यह digestion के लिए भी अच्छा होता है हमारा 17 superfood है बेल पेपर से आने की similar mix similar mix भी vitamin C में अच्छा होता है और यह powerful antioxidants भी है इसमें per 100 gram only 20 to 24 calories ही ही होती ह हमारा 8 superfood है white mushroom, white mushroom vitamin D में अच्छा होता है और यह आपके mood को भी enhance करता है और per 100 gram only 20 calories होती है हमारा 9 superfood है tomato यानि की tomato, tomato vitamin C और lycopene में रिच होता है और यह दोनों antioxidant है तो यह आपके skin के लिए बहुत अच्छा है और per 100 gram आपको only 18 calories ही मिलती है नारा last superfood है यानि की 10th superfood है cucumber खीरा इसमें only 15 calories होती है per 100 gram और इसका water content बहुत अच्छा होता है और आप जितना मर्जी चाहें आप इससे अपने diet में include करें आपको बहुत health benefit मिलने वाले हैं तो यह थे top 10 ऐसे food जिसमें negative calories, zero calories होती है होती है अब बात करते हैं इनके other health benefits की अगर आप यह food अपने diet में include करते हैं तो आपके body के detoxification में help करता है आपके body का metabolism यह high करता है और आपका weight loss अच्छे से होता है आपके blood cholesterol को भी यह maintain करता है आपके mental health के लिए अच्छा है आपके digestive health के लिए अच्छा है और आपके skin और hair के लिए भी बहुत अच्छा है यानि के balanced food लेना है आपको इसके साथ complex carbs good quality और good quantity में भी protein एड़ करना है और healthy fat भी एड़ करना है तो यह सब tips आप अपने diet में include करें और देखिए कैसे आपका weight loss process के इतना easy हो जाता है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो इसे like और share करें और इस चैनल को subscribe कर ले तील देन be healthy and be happy